नमस्कार मेरा नाम है खुश्चाल अंतररास्टे प्रसंगों से जुड़े कारिक्रम दुनिया इस हफ्ते में आपका स्वागत है साथियों आज की एपिसोड में हम केवल किसी अंतररास्ट के संबेलन, विवाद या घटना क्रम भर की चर्चा नहीं करेंगे बलकि उससे जुड़ी सिर्धानती की पर भी चर्चा करेंगे हम देखेंगे कि वैश्विक राजनीती में या थार्तवादी नजर्या किस तरह कारे करता है यह भी समझेंगे कि किस तरह प्रभुत्व शाली रास्टों के हित ही अंतरास्ट्य राजनीती में मायने रखते हैं उनकी बनाई हुई धार्नाएं नीतियां ही महतपूर होती हैं बाकी कमजोर रास्ट्य या हाशिये पर खड़े रास्ट्रों के हितों को दरकिनार कर दिया जाता है यहां तक कि उनकी आवाज को भी दबा दिया जाता है कुल मिलाकर कहें तो अंतरास्ट्य राजनीती भी शक्तिशाली देश या समूह के इर्द गिर्द ही घूमती है युनानी दार्शनिक ठ्रेसीमेकस के शब्दों में कहें तो शक्तिशाली का हित ही नयाय होता है दरसल हम बात कर रहे हैं रूस युक्रेन युद्ध को लेकर अमेरिका और यूरोपिय देशों के नजरिये आपने देखा होगा कि यूरोपिय राज्यों ने किस तरह लगभग एक गुट बनाकर रूस पर कई तरह के प्रतिबंध लगाए इतना ही नहीं बलकि यह समू अन्य रास्टों को भी रूस से व्यपार पर रोक लगाने को कह रहा है कई बार तो इस अनुरोध की भाषा धमकी तक विस्तृत हो गई जैसा कि हमने भारत द्वारा रूस से तेल खरीदने के मामले में देखा लेकिन इसके विपरीत इसराइल फिलिस्तीन मामले में तथा कथित न्याय राज्यों ने दोहरा रवया अपना रखा है गौर तलब है कि बीसवी शताबदी के मध्य से शुरू हुए इसराइल फिलिस्तीन संघर्ष के लगभग चोहत्तर वर्ष हो चुके हैं लेकिन निकट भविष्य में इसका समाधान मुश्किल लगता है क्योंकि जैसा कि हमने पहले भी कहा है कि तथा कथित न्याय राज्यों ने इसके समाधान को लेकर चुपी साध रखी है इसी संघर्ष निवारक तंत्रों में इनी राज्यों की प्रभुता यानि डॉमिनेंस है जिसकी वजह से इसराइल फिलिस्तीन विवाद खत नहीं हो रहा है उम्मा विश्विद्याले गाजा के प्रोफेसर अदनान अबु आमेर युक्रेन और फिलिस्तीन के संबंध में पश्चमी राज्यों के अलग-अलग नजरीयों को पाखंड कहते हैं प्रोफेसर आमेर कहते हैं कि यूरोपिय राज्यों ने पूरे दिल से यूकरेन का समर्थन किया है और दिखावा किया है कि यूकरेन और फिलिस्तीन की स्थिती में कोई समानता नहीं है जबकि युक्रेन पर रूज द्वारा आकरमन को फिलिस्तीनियों ने खुद पर आकरमन के रूप में महसूस किया है पिछले कई महीनों से चल रहे भूमी कबजा सैनेहिंसा और युक्रेन के लोगों के युध अनुभव में फिलिस्तीनियों ने प्रत्यक्ष समानताएं महसूस की लेकिन इन सब के बीच खुद युक्रेन के राश्पती जलन्सकी ने युक्रेन की युध इस्थती को फिलिस्तीन के समानना मान कर इसराइल के समान माना साथ ही युक्रेन ने अपने नागरी को पर हिंसा उनके पलायन को इसराइली लोगों के साथ तुलना किया असल में देखा जाए तो वाकई में युक्रेन और फिलिस्तीन से संबंधित विवादों में कोई समानता नहीं है और ना ही समानता की जानी चाहिए लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि यूरोपिय देशों की समानता, स्वतंत्रता और लोकतंत्र की आवाज वहीं बुलंद होती है जहां उनके हिच्छिपे होते हैं फिलिस्तीन तो एक उदाहरण है जिसको केंद्र में रख कर हम यूरोप ये राज्यों के दोहरे चरित्र को समझने की कोशिश कर रहे हैं अगर हम बात करें रूस के आक्रमन की तो यूक्रेनियों ने पूरी बहादूरी से लड़ा है इस मामले में यूरोप ने खुल कर ना केवल समर्थन किया है बलकि हत्यारों की सीधे तोर पर आपूर्ती भी की जब रूस ने यूक्रेन पर आक्रमन किया तो यूरोप ने बिना विलम किये मासकों को आक्रमन कारी घोशित किया व्यक्तिगत और सामुहिक दोनों इस्तर पर रूस को धमकाया और अन्य रास्टो से रूस की निंदा करने को कहा लेकिन वहीं फिलिस्तीन के मामले में इस्राइल की आक्रमक्ता को लेकर यूरोपिय देश आज तक यह कहते आये हैं कि इस्राइल को अपनी आत्मरक्षा का अधिकार है यूरोप ने यूक्रेन को पीडित के रूप में सुईकार कर लिया और नागरी को द्वारा रूस के खिलाफ हतियार उठाने को रास्ट भक्ती के रूप में वर्नित किया जबकि फिलिस्तीनियों द्वारा हतियार उठाने को आतंकवादी के रूप में संबोधित किया इस संबंध में और विस्तार से बात करें तो पिछले 10 महीने से चल रहे रूसी बंबारी में युक्रेनी नागरिकों की मृत्ति हुई और हजारों घायल हुए। इसी तरह सत्तर से अधिक सालों से चल रहे फिलिस्तीनी संघर्ष में हजारों की मृत्ति हो चुकी है। लेकिन दिल्चस्प बात है कि युक्रेन के संबंध में यूरोपिय नेता 24 सो घंटे रूसी बंबारी की आलोचना के लिए तयार बैठे रहते हैं। परंतु फिलिस्तीन के मामले में नहीं। दरसल इस तरह की निंदा होनी चाहिए लेकिन सलेक्टिव या चैनात्मक नहीं। रूस के खिलाफ यह बहिशकार अभियान जितना व्यापक और त्वरित था शायद ही किसी वैश्विक मुद्दे पर कभी यूरोपिय देशों ने इतनी एक जुट्ता दिखाई हो। सबसे खास बात यह रही कि रूसी नागरेक चाहे वे युक्रेन में युद्गा समर्तन करते हों या नहीं। सभी को शिक्षा, संस्कृती और खेल के शेत्र में अंतरास्टे कारिक्रमों में भाग लेने से रोग दिया गया। के दोहरे चरित्र के शिकार हुए हैं। दरसल यूरोपिय देशों का सामराज्य एशिया, अफ्रीका, महदीब के शेत्रों में फैला था। और ये सामराज्य वादी शक्तियां इस बात को स्थापित करने में सफल रही कि पस्चमी नसल, शिक्षा, संस्कृती, कला, राजनीती ही सबसे बहतरीन है। अगर इमानुवल वॉलर स्ट्रीन के शब्दों में कहें तो पैरिफरी राज्यों की राजनीती भी कोर राज्यों से संचालित होती है। इस संबंध में कोर राज्य के उदाहरन के रूप में अमेरिका और यूरोपिय राज्य जबकि पैरिफरी में वो देश आते हैं जो संसाधन विहीन हैं और आर्थिक रूप से कोर राज्यों पर आश्रित हैं। जरूरत है कि चाहे यूक्रेन हो या फिलिस्तीन या अनने कोई देश सबके साथ समान विवार हो। आकरांता और पीडित के बीच के अंतर को पहचाना जाए फिर वो चाहे यूरोपिय देश हो एश्याई देश हो या फिर अफ्रीकी ही देश क्यों नहों। इस एपिसोड में इतना ही उम्मीद है कि आपको आज की चर्चा पसंद आई होगी। कमेंट बॉक्स में हमें बताईएगा। आईएब नोट करते हैं आज का सवाल। विश्वराजनीती आदर्ष सिध्धानतों से नहीं बलकि शक्ति के माध्यम से संचालित होती है। इस कथन के आलोक में वर्तमान वैश्विक व्यवस्था की यतार्तवादी समीक्षा कीजे। हमारे इस कारेक्रम को लेकर आपका क्या फीडबैक है और क्या कुछ सुझाव देना चाते हैं ये हमें कमेंट सेक्षन में जरूर बताईए हमें आपकी प्रतिक्रिया का इंतजार रहेगा।